हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आज अकाउंट्स की एक तरीके से मान के चलिए हमारे चैनल पे अकाउंट्स के पहले से मैं वीडियोस डाल रहा हूँ और एफए हमने एक चैप्टर स्टार्ट कर दिया है, डल रहा है वो वीडियो, वो पास्ट जो मैंने लास्ट ईयर लिया था उस वीडियो को मैं डाल रहा हूँ। अभी हमने फ्रेश बैच बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं किया है। फ्रेश बैच में क्या पढ़ने वाले हैं, कैसे पढ़ने वाले हैं, कब से पढ़ने वाले हैं, लाइव क्लास होगी क्या होगी, सारी चीज़ों पे आज डिस्कस करेंगे। तो आज हमारी ये फर्स्ट क्लास है और फर्स्ट क्लास के अंदर हम पहले एक बार सिलेबस और इंडेक्स को डिस्कस कर लें और बुक को भी डिस्कस कर लें, कौन सा बुक है। हम बात कर रहे हैं पूरा किसका सर, एफए यानी फाइनेंशियल अकाउंट का। फाइनेंशियल अकाउंट, इसके लिए बुक जो है वो लगेगा आपका J R Monga, near by shop, चाहे ऑनर्स का बच्चा हो चाहे प्रोग्राम का, या फिर sir B K Goyal, Bhushan Kumar Goyal, B K Goyal, ठीक है ना। ये टैक्समैन की बुक है, राइट, अ, मतलब कि टैक्समैन, तो ये ले सकते हैं। वो कॉलेज टू कॉलेज डिपेंड करेगा। एसओएल वाले बच्चे बाकी फेमस बुक जे आर मोंगा है वो ले सकते हैं, जो चलता है कॉलेज के अंदर जनरली। और साथ के साथ आपको इसके साथ और एक, आ, प्रैक्टिस पेपर भी लेना पड़ता है, वो हम लास्ट में कर लेंगे, टेन ईयर आता है इस टाइप से, ठीक है सर। क्या क्या सब्जेक्ट से क्या पढ़ाओगे सर बताओ आज हमें। ठीक है सर, हम जो पढ़ेंगे इसके अंदर सबसे पहला चैप्टर हमारा जो कि हमारे एग्जाम में पूछा ही पूछा जाएगा सर, ये पंद्रह नंबर का क्वेश्चन आपके एग्जाम में डेफिनेटली आएगा। पहला चैप्टर है, दैट इज चैप्टर का नाम है preparation of financial statement. Sir financial statement, इस चैप्टर में हम trading, profit and loss, balance sheet बनाना सीखेंगे, जो कि ग्यारहवीं क्लास में आपने सीखा है। साइंस वाले स्टूडेंट अगर है, आर्ट्स वाले अगर कोई स्टूडेंट है, तो मैं इस हिसाब से कराने वाला हूं इस चैप्टर को बिल्कुल जीरो लेवल से, क्योंकि ग्यारहवीं क्लास कोविड के ड्यूरेशन में गया था, तो जिन बच्चों को नहीं भी आ रहा या फिर नहीं पढ़ा है या पहले कुछ नहीं आता, एकदम जीरो से पढ़ने वाले हैं, मजा आने वाला है पढ़ने के अंदर, ठीक है ना। बिल्कुल जीरो से, ऐसा कोई बच्चा नहीं होगा बोलेगा सर ये चैप्टर नहीं आता। दूसरा चैप्टर सर एनपीओ, ये भी आपके एग्जाम में पंद्रह नंबर का सवाल पूछा जाता है। ज्यादा से ज्यादा बार इन दोनों के बीच में ऑप्शन आ जाता है, मैं वो भी बता कर चल रहा हूं। तो एनपीओ और non profit organisation, non profit organisation में बहुत बच्चे ना डरते हैं, तो मैं इस हिसाब से कराने वाला हूं, इस बार इस पॉइंट से कराने वाला हूं, कहीं से कहीं तक एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ ले, आपके पेपर में क्वेश्चन रुक जाए ऐसा नहीं होगा। और सर ये जो होगा ना चैप्टर, ये क्वेश्चन नंबर आपके एग्जाम में मैक्सिमम केस में तीसरा क्वेश्चन आपके पेपर में दिखेगा। टोटल पांच क्वेश्चंस होते हैं आपके इसमें, तो उसके हिसाब से तीसरा क्वेश्चन आएगा। अगला है हमारा प्रॉपर्टी, प्लांट और इक्विपमेंट। और मैं साधारण सी बात बोलूँ ना सर, डेप्रीशिएशन चैप्टर है और इसमें से आपका दस से पंद्रह नंबर का सवाल एग्जाम में पूछा जाना है। दूसरा तीसरा चैप्टर हो गया, प्रैक्टिकल सारे चैप्टर हैं, डेप्रीशिएशन।
वही डेप्रीशिएशन जो इलेवेंथ क्लास के अंदर था जिसमें प्रोविजन फॉर डेप्रीशिएशन था, S L M, W D B, वही यहाँ पे उसके साथ साथ कुछ एडवांस पॉइंट भी पढ़ेंगे, क्योंकि सेम तो नहीं पढ़ा सकते ना, थोड़ा थोड़ा एडवांस एड ऑन होता रहेगा। इसका एएस बदल दिया गया है, accounting स्टैंडर्ड 10 है और इसको अब डेप्रीशिएशन को किस नाम से जाना जाता है, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट के नाम बदल दिया गया है, गया है अल्टीमेटली ये डेप्रीशिएशन, तो बच्चे बिल्कुल भी परेशान ना हो। तो एक ये भी चैप्टर हम स्टार्ट करेंगे, पढ़ेंगे अच्छे से, हमारे जो सिलेबस का पार्ट है। इसके बाद इन्वेंट्री वैल्यूएशन, इसको ए एस टू है बेसिकली ये, इसके अंदर हमारे लीफो, फीफो, वेटेड एवरेज। हालांकि ये चैप्टर जो है ये कॉस्ट का पार्ट होता है, आगे चल के जब आप जाएंगे सेमेस्टर नंबर 4 में तो वो दोबारा से मैं पढ़ाऊंगा, कॉस्ट का पार्ट होगा ये। अरे भाई साहब कहाँ चले गए, अच्छा कॉस्ट का पार्ट होगा जो कि सेमेस्टर नंबर 2 में पढ़ेंगे। तो सर अब हम बात करते हैं, इसमें से भी एग्जाम में सवाल पूछा जाता है, कितने नंबर का सर, 10 नंबर का लगभग सवाल पूछा जाता है। तो आप मार्क्स भी काउंट करते रहिए, 15 10 25 या 15 15 30 और 10 50 नंबर का हो गया। ब्रांच, और इसके साथ एक और चैप्टर है सर डिपार्टमेंटल। सर ये जो चैप्टर है ना आपका 25 नंबर तक का पूछा जा सकता है, यानी ब्रांच का अलग क्वेश्चन पूछा जाता है और डिपार्टमेंटल का अलग, कई बार इनमें चॉइस भी आ जाता है, ठीक है ना। तो 20 से 25 नंबर का इन ये दोनों चैप्टर की बात करें, ये भी प्रैक्टिकल है सर। इसके बाद ये 6 7 8 अगर हम बात करें ना चैप्टर की, तो चैप्टर में हमारे कितने चैप्टर हैं सर जो पढ़ने वाले हैं प्रैक्टिकल, मात्र 5 चैप्टर पढ़ाया जा रहा है आपको इसके अंदर, ठीक है, जो प्रैक्टिकल है। बाकी 6 7 8 accounting फॉर आपका लीज, लीज की बात करें तो ये आपका accounting स्टैंडर्ड है, इसको प्रैक्टिकली फॉर्मेट में पढ़ेंगे। accounting रिकॉग्नाइजेशन ये थियोरेटिकल सब्जेक्ट है, और आपका इंटेंजिबल, यानी दिल्ली यूनिवर्सिटी की बहुत अच्छी ये बात है कि वो अब आपको accounting स्टैंडर्ड धीरे-धीरे पढ़ाने लग रहा है, क्योंकि जो अकाउंट्स ड्राइव होता है वो accounting स्टैंडर्ड से ही ड्राइव होता है, तो आपको रूट से एकदम पढ़ाया जा रहा है। पहले हम सिर्फ चैप्टर पढ़ते थे और accounting स्टैंडर्ड का दूर दूर तक कोई पता नहीं होता था, अब उन्होंने धीरे-धीरे इंप्लीमेंट करना चालू कर दिया है। टोटल मिला के सिलेबस देखा जाए तो सिलेबस बहुत ज्यादा नहीं है, सिलेबस कम है, लेकिन टाइम कम है आपको उसके हिसाब से, क्योंकि आप 12वीं क्लास के अंदर पूरे साल में पढ़ते थे, अब आपको मात्र अगस्त, 15 अगस्त के बाद आपके कॉलेज चालू होंगे, 16-17 अगस्त से, तो अगस्त को भूल ही जाओ, क्योंकि एक सा-, एक 15 दिन तो आपको कॉलेज के अंदर ही बस देखने में समझने में लग जाएगा। सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, सॉरी सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, दिसंबर में पेपर है, तो आपको इसके लिए मात्र 3 से 3.5 महीने मिलेंगे। हम उसी हिसाब से प्रिपरेशन करेंगे। मैं इसका बैच जो है लाइव बैच भी हमारे एप्लीकेशन पे होता है, एक बहुत ही नॉमिनल फीस के ऊपर होता है, चाहे आपका अकाउंट्स हो, चाहे आपका लॉ हो, चाहे आपका इकोनॉमिक्स हो। सर फीस कितनी होती है सर? मात्र आपकी फीस होती है 500 रुपये।
और लॉ अगर ऐड ऑन करना चाहते हो तो लॉ सौ रुपये ऐड ऑन करके आपकी छः सौ रुपये में आपकी ये फीस हो जाती है, छः सौ, साढ़े छः सौ ऐसे फीस बनती है टोटल करके। इकोनॉमिक्स जिस बच्चे को ऐड करना है, मतलब हम जितने भी सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं हम हज़ार रुपये से ज़्यादा कभी बच्चों से चार्ज करते ही नहीं। और ये हज़ार रुपये जो फीस होती है वो फीस होती है पूरे छः महीने की, जब तक एग्जाम नहीं होता, महीने की ये फीस नहीं है। तो उसके अकॉर्डिंग हम ये पूरा का पूरा सिलेबस कराते हैं। प्योरली सारे लाइव क्लासेस होते हैं और आपको वो सारा रिकॉर्डेड भी मिल जाता है। तो जिन बच्चों को एनरोल भी होना हो ना, तो डिस्क्रिप्शन में मैं नंबर सारी चीज़ें मैं डाल दूंगा, उस नंबर पे आप कांटेक्ट करके एनरोल हो सकते हो। तो ये क्लास सर लाइव कब से स्टार्ट हो जाएगा आपका? नेक्स्ट वीक, जैसे कि अभी 20 तारीख है, अभी सेकेंड सेमेस्टर का पेपर चल रहा है, मैं उसमें थोड़ा सा एंगेज हूँ। 26 तारीख को उनका पेपर खत्म होने वाला है, तो 27 या 28 या मान के चलिए अगस्त, फर्स्ट अगस्त से मैं आपकी क्लासेस स्टार्ट करूंगा। टाइमिंग आपका रहने वाला है टीटीएस में और समय रहेगा रात को साढ़े सात बजे से लेकर नौ बजे तक, जिसके अंदर बच्चा जॉब कर रहा हो तो भी आ सकता है, बच्चा रेगुलर कॉलेज का हो तो भी आ सकता है, बच्चा इवनिंग कॉलेज का हो तो भी आ सकता है, कुछ भी कर रहा हो, इस टाइम पे हर जोन के बच्चे कंफर्टेबल होते हैं। यूट्यूब पे भी इसकी वीडियो में हम धीरे-धीरे अपलोड करना स्टार्ट कर देंगे। तो होपफुली आपको समझ में आया होगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। यूट्यूब पे भी जुड़िए, यूट्यूब पे भी मैं पूरा का पूरा आपको सिलेबस कराने वाला हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ पेड बच्चों को, पेड और यूट्यूब पे थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट ये रहता है कि पेड वाले के अंदर आपको लाइव क्लास लेने की फैसिलिटी मिल जाती है और यूट्यूब पे वही चीज रिकॉर्डेड फॉर्मेट में मिलती है। तो होपफुली आपको समझ में आया होगा। और जितने भी सीनियर बच्चे देखते हैं इसको, प्लीज आप सभी मुझसे पढ़ रहे हैं, सेमेस्टर टू में पढ़ रहे हैं, सेमेस्टर थ्री में पढ़ रहे हैं, सेमेस्टर फोर में पढ़ रहे हैं, जितने भी बच्चे पढ़ रहे हैं, तो अपने फ्रेंड्स को, अपने ब्रदर को, अपने जूनियर को प्लीज इस वीडियो को शेयर करें ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो के अंदर एंगेज हो पाए और उन्हें पता चले कि इस तरह हिसाब से भी हम पढ़ा जा सकता है। थैंक यू सो मच, क्योंकि रेगुलर कॉलेज के, के बाद हमें समय मिलता नहीं है ज़्यादा। चलिए again thank you so much, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके से।